दोस्तों क्या आप भी मेरी तरह Facebook में रील्स वीडियो बना के अपलोड करते हैं दोस्तों और आपको ये पता नहीं चल पाता है कि आपका जो रील्स है दोस्तों वो मोनेटाइज है या नहीं है, आप अपने रील्स से अर्निंग कर पाएंगे या नहीं कर पाएंगे, और यदि मोनेटाइज नहीं है दोस्तों तो उसको कैसे मोनेटाइज करना है सारा हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे दोस्तों। बस आपको वीडियो को पूरा देखना है। देख सकते हैं दोस्तों मैंने यहाँ पे बहुत सारा रील्स अपलोड किया है। तो जैसे ही आप रील्स को अपलोड करेंगे आपका जो रील्स है वो मोनेटाइज रहेगा या नहीं रहेगा यहाँ पे नोटिफिकेशन में ऊपर में यहाँ पे नोटिफिकेशन पैनल में दिखा देता है। लेकिन क्या होता है दोस्तों कि कई बार हमें यहाँ जो है नोटिफिकेशन में देखने के लिए नहीं मिलता है कि हमारा जो रील्स है वो मोनेटाइज है या नहीं है। तो इसे हम कैसे चेक कर सकते हैं, चेक करने का कोई भी तो तरीका होगा, तो तरीका है। तो चेक करने के लिए आपको करना क्या है दोस्तों कि अपने क्रोम ब्राउज़र को आपको ओपन करना है, ठीक है। क्रोम ब्राउज़र से ही आप चेक कर पाएंगे, Facebook एप्लीकेशन से आप जो है चेक नहीं कर पाएंगे। तो क्रोम ब्राउज़र ओपन करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पे गूगल में Facebook टाइप करना है, या तो यदि आपका बाहर में ही यहाँ पे Facebook दिखा रहा है तो इसी में आपको क्लिक कर देना है और अपने Facebook का आईडी और पासवर्ड डाल के लॉगिन हो जाना है, ठीक है। लॉगिन हो जाने के बाद दोस्तों आपको करना क्या है, यहाँ पे कोने पे थ्री डॉट में क्लिक करके आपको चेक कर लेना है कि यहाँ पे डेस्कटॉप साइड में है या नहीं है। यदि नहीं रहेगा तो यहाँ पे आपको डेस्कटॉप में कर लेना। उसके बाद यहाँ पे देखिए आपका लोगो दिखा रहा होगा प्रोफाइल वाला, और यहाँ पे लिखा हुआ होगा व्हाट्स ऑन your mind. तो यही लोगो में आपको जो है क्लिक कर देना, इसी लोगो में, ठीक है। तो यहाँ पे राइट साइड आपने जितना भी पोस्ट डाला हुआ रहेगा, रील्स हो गया, फोटो हो गया, वीडियो हो गया, सारा यहाँ पे आपको देखने के लिए मिल जाएगा। तो यहाँ पे रील्स जो रहेगा उसके ऊपर में आप देखेंगे तो कुछ इस तरह लिखा हुआ रहेगा, your video is unable to be monetise because of a music rights match. इसका मतलब है कि मेरा जो रील्स है ये मोनेटाइज नहीं है क्योंकि इसमें जो म्यूजिक है दोस्तों वो मैच हो गया है बॉलीवुड का, यानी कि इसमें क्लेम है, इस वजह से ये जो रील्स है मेरा ये मोनेटाइज नहीं होगा, Facebook इसको मोनेटाइज नहीं कर रहा है। इसी तरह यहाँ पे देख सकते हैं एक और रील्स है, इसमें भी सेम वही प्रॉब्लम है, ये भी मोनेटाइज यहाँ पे नहीं हो रहा है। उसके बाद ये एक फ़ोटो है, देखिए ये भी एक रील्स है, ये भी मोनेटाइज नहीं है। उसी तरह यहाँ पे देखिए और भी रील्स है, ये भी मोनेटाइज नहीं है, ये भी मोनेटाइज नहीं है, ये भी मोनेटाइज नहीं है। यानी कि दोस्तों मेरा जितना भी रील्स रहता है सारा यहाँ पे मोनेटाइज नहीं हो पाता है, क्योंकि मैं अपने प्रत्येक रील्स में बॉलीवुड का सॉन्ग यूज करता हूँ। क्योंकि बॉलीवुड का सॉन्ग यूज नहीं करूँगा तो रील्स एकदम बेकार सा लगेगा, म्यूजिक वगैरह लगा के यदि अपलोड कर दूंगा तो रील्स नहीं चलेगा जब तक बॉलीवुड का सॉन्ग यूज नहीं करूंगा। और बॉलीवुड का सॉन्ग यूज कर देता हूं तो यहाँ पे क्लेम आ जाता है, जिसके चलते मोनेटाइज नहीं हो पाता है, ठीक है। तो ये तो पता चलिए दोस्तों हमें कि हम कैसे चेक करेंगे कि हमारा जो रील्स है ये मोनेटाइज है या नहीं है। चेक करने का यही तरीका है, ठीक है। ऊपर में यहाँ पे रील्स के ऊपर में जैसे ही आप अपलोड करेंगे और यदि नोटिफिकेशन नहीं आया तो आप जो है यहाँ पे आके चेक कर सकते हैं। तो ये तो पता चलिए दोस्तों कि हमारा रील्स जो है वो मोनेटाइज है या नहीं है, हम इसे कैसे चेक करेंगे, ठीक है। अब बात करते हैं दोस्तों कि हमारा रील्स यदि मोनेटाइज नहीं है तो हम क्या करें जिसके चलते हमारा रील्स जो है रील्स जो है ये मोनेटाइज हो जाएगा। तो Facebook जो है दोस्तों इसमें अपडेट लाने वाला है, कुछ ही दिनों में इसमें अपडेट जो है दोस्तों वो Facebook ला देगा। Facebook का कहना है कि अब जो है आप यदि रील्स वीडियो बना के अपलोड करेंगे और बॉलीवुड का सॉन्ग आप यूज करेंगे तो उसमें क्या है कि आपको हंड्रेड परसेंट जो है रील्स का पैसा नहीं मिलेगा। क्या है कि जैसे सौ रुपया मिलेगा तो सौ रुपया में अस्सी रुपया आपको मिलेगा, बीस रुपया म्यूजिक के ओनर को मिलेगा। उसी तरह ये रेशियो कम और ज़्यादा भी हो सकता है, एक्यूरेट रेशियो मैं नहीं बता रहा हूँ, ठीक है। तो अभी क्या है कि हमारा जो है रील्स से कुछ भी अर्निंग नहीं होता मोनेटाइज नहीं होने के कारण हंड्रेड परसेंट जो है वो म्यूजिक राइट्स ओनर के पास चला जाता है, यदि अर्निंग होता भी होगा तो क्लेम आ जाने की वजह से। तो जब ये अपडेट आएगा तो थोड़ा बहुत क्या है कि म्यूजिक के ओनर के पास जाएगा और थोड़ा बहुत हमको भी मिलेगा, ठीक है। तो ये तो इसमें Facebook जो है दोस्तों ये अपडेट लाने वाला है, लेकिन ये अपडेट कब आएगा ये अभी पता नहीं है, कंफर्म इसका जो डेट है दोस्तों ये बताया नहीं गया है। फिर भी चलिए अपडेट आ जाता है तो बहुत अच्छी बात है, थोड़ा बहुत हम लोग भी कमाएंगे और थोड़ा बहुत वे लोग भी कमाएंगे, दोनों कमाएंगे। अभी तो हम लोगों का क्या है कि कुछ भी अर्निंग नहीं हो पा रहा है, जबकि व्यूज अच्छा खासा आ रहा है, लेकिन क्लेम की वजह से कुछ जो है अर्निंग नहीं हो पा रहा है, एकदम जीरो अर्निंग रहता है। तो ये तो पता चलिए दोस्तों कि हमारा reels monetize hai Ya Nahi है, हम कैसे चेक कर सकते हैं। और यदि आप अपने रील्स को मोनेटाइज करना चाहते हैं तो फिर आपको बॉलीवुड का सॉन्ग छोड़ के आप लोफी सॉन्ग लीजिए, स्लोवर सॉन्ग लीजिए, रिवर्ब सॉन्ग लीजिए, सभी मैंने यूज करके देख लिया, सभी में क्लेम आ जाता है। यदि आप क्लेम से बचना चाहते हैं तो फिर आपको जो है नॉन कॉपीराइट वाला यानी कॉपीराइट फ्री वाला म्यूजिक यूज करना पड़ेगा। जैसे आप यदि काइनमास्टर से वीडियो को एडिट करते हैं तो काइनमास्टर का म्यूजिक यूज कर सकते हैं, उसमें जो है क्लेम वगैरह नहीं आता है। पर काइनमास्टर में केवल म्यूजिक रहता है, सॉन्ग नहीं रहता। और मैं जो हूँ अपने हर एक रील्स में सॉन्ग का यूज करता हूँ, बॉलीवुड का सॉन्ग का, ठीक है। तो आपको अभी कुछ नहीं करना, बस वेट करना है अपडेट आने का। ये अपडेट जैसा ही आ जाता है उसके बाद जो है आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। अभी आप चाह के भी कुछ नहीं कर सकते हैं यदि बॉलीवुड का सॉन्ग यूज करते हैं तो। तो चलिए दोस्तों इस वीडियो को यहीं पे समाप्त करते हैं। इसी तरह आप जो है आके क्रोम ब्राउजर से चेक कर लीजिए कि आपका reels monetize hai Ya Nahi है। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में दोस्तों। Jai Hind Dosto.